नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय मित्रों और साथियों, ज्ञान मन की नहीं हृदय की भाषा है और इसे समझने के लिए हृदय को जागृत करना बहुत जरूरी है। हमारे जीवन की समस्या का हल हमारी हृदय की किताब में मौजूद है, बस वहां पहुंची और वहां पहुंचने का जरिया ज्ञान, और ज्ञान गुरु महाराज जी की कृपा से मिलता है। साथियों नमो नारायण। मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव 29 अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। 30 साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगा योग है, इतने सुंदर महासंयोग में 30 अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर मेरी अद्भुत तपोभूमि है। मेरी खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। प्रिय मित्रों और साथियों, 3 मार्च 2022 गुरुवार का दिन है और बात करते हैं आज की पंचांग और राशिफल की। पंचांग और राशिफल पे आऊं, आप लोगों से बताना चाहता हूं कि मार्च महीने का 12 के 12 राशियों का मासिक राशिफल gurumantra with daati maharaj पे अलग अलग वीडियो है, इसे देखना नहीं भूलें। मित्रों और साथियों, जिस तरह की ग्रह योगायोग है, मैंने एक बहुत अद्भुत उपाय डाला है जिस वीडियो का नाम है SKR, यानी सदा खुश रहो। आप चाहते हैं कि जीवन की समस्याओं का परमानेंट सॉल्यूशन मिले, इस वीडियो को देखकर आप 90 दिन का ये उपाय प्रारंभ करिए, आपके सारे कष्ट मिटेंगे। नमन। और बात करते हैं पंचांग की। फाल्गुन शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा, विक्रम संवत 2078 फाल्गुन मास की 20 प्रविष्ट, सक्षम 1943 फाल्गुन 12, तद अनुसार गुरुवार 3 मार्च 2022 सूर्यकालीन तिथि प्रतिपदा है। तिथि का समाप्ति काल नौ बजकर छत्तीस मिनट है। अगली तिथि द्वितीया है। सूर्यकालीन योग साध्य योग है। योग का समाप्ति काल 4 मार्च तीन रात्रि तीन बजकर उनतीस मिनट। सूर्यकालीन करण किस्तुघन करण है। करण का समाप्ति काल सुबह दस बजकर सोलह मिनट है। अगला करण बबुलो। सूर्यकालीन नक्षत्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र है। नक्षत्र का स्वामी गुरु है। समाप्ति काल है 4 मार्च एक बजकर छप्पन मिनट। आज चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण करेगा और चंद्रमा कुंभ राशि में। आज के जो ग्रह योग है, प्रातःकालीन लगन कुंभ लगन है और लगन में सूर्य चंद्रमा और बृहस्पति है। मंगल बुध शुक्र शनि मकर राशि में, राहु वृषभ राशि में, केतु वृश्चिक राशि में। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर दस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छप्पन मिनट, अवधि छियालीस मिनट है और ये छियालीस मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है।
कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करना चाहिए। नमन बात करते हैं चौगड़िया की। लाभ का जो चौगड़िया वो दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजे तक, अमृत का चौगड़िया दोपहर दो बजे से लेकर तीन बजकर अट्ठाईस मिनट तक और शुभ का चौकड़िया शाम चार बजकर पचपन मिनट से लेकर शाम छह बजकर बाईस मिनट तक। आज का जो राहु काल है दोपहर डेढ़ बजे लेकर तीन बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गई, सलाह मेरी मर्जी आप। पश्चिम दिशा की यात्रा अच्छी मानी गई है और आज यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पे निकल जाएंगे तो कष्ट कम आएगा। नमन है आज आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, daati maharaj की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना। तीन मार्च आपका जन्मदिन, आपका मूलांक तीन और आपके जीवन में अंक तीन का प्रभाव अधिक रहेगा। मूलांक तीन का जो स्वामी ग्रह वो बृहस्पति और उसके प्रभाव से आप शांत प्रिय और कोमल स्वभाव के व्यक्ति है। जिस कार्य में हाथ डालते उसे पूरा करके ही छोड़ते हैं। कलात्मक और रचनात्मक क्षेत्र में आप हमेशा सफल होते हैं। विनम्र स्वभाव और मृदुवाणी, महत्वाकांक्षा और हमेशा जीवन में बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं, ये आपका आंतरिक मन है। आप एक तर्कशील व्यक्ति है। आप अपनी वाक चतुराई से आप अपना प्रभुत्व स्थापित करते हैं। आपकी रुचि धार्मिक कार्यों में रहेगी। आप में गजब की नेतृत्व क्षमता है जिसका उपयोग उपयोग आप बखूबी करना जानते हैं। आप दूसरों को अपने प्रभुत्व में रखना भी जानते हैं। आप एक अच्छे प्रशासक के गुण भी है। आप स्वाभिमानी हैं, किसी के आगे झुकना आपको पसंद नहीं है। शिक्षा के क्षेत्र में आपका झुकाव बड़ा अच्छा रहता है। पढ़ाई लिखाई में हमेशा आप आगे रहते हैं, उच्च शिक्षा प्राप्त करते, तर्क क्षमता बहुत अच्छी है। धार्मिक संस्थाओं से जुड़कर रहते हैं। नौकरी और व्यवसाय दोनों ही क्षेत्र आपके लिए अच्छे हैं, चाहे वो टीचर हो, प्रशासनिक अधिकारी हो, बैंकिंग हो, आध्यात्मिक वक्ता हो, इस सब लाइन में आप सफलता हासिल करें। और पारिवारिक जीवन भी आपका बहुत अच्छा रहता है क्योंकि आप पारिवारिक जीवन से बहुत लगाव रखते हैं। आप अपने भाई बहनों के प्रति बहुत समर्पित रहते हैं, परंतु आपको उन उनसे आशा के अनुरूप वो सहयोग नहीं मिल पाए तो ये कभी कभी तनाव रहता है। आप अपने रिश्तेदारों के प्रति उदार हृदय रखते हैं और उनकी हर संभव मदद करते हैं। हालांकि परिवार वालों से आपको उतना नहीं मिल पाता जितना आप करते हैं, लेकिन आप अपने परिवार के साथ संतुलित है और संतुष्ट है। ये थे आपके बारे में कुछ बातें। यदि आप ये जानना चाहते हैं कि आने वाला समय पूरा साल आपके लिए खुशियों से बचे, क्या उपाय करें, gurumantra पर वीडियो होगा, आज का उपाय जरूर देखें। हम बात करते हैं ज्योतिषीय सूत्रों। विद्वानों का यह मत लग्नेश को अष्टमेश का दोष नहीं लगता है। लग्नेश को अष्टमेश का दोष नहीं लगता है। सपोज करो तुला लगन की कुंडली, यानी जो पहला चतुर्भुज है उसमें सात का अंक लिखा हुआ है और वहां से एक दो तीन चार पांच छह सात आठ गिने तो आठवें जो खाना है उसमें दो नंबर राशि आएगी, यानी वृषभ राशि आएगी।
तो इसमें लगन और अष्टम भाव का स्वामी शुक्र हो गया, घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लग्नेश अष्टम बेश भी है, तो वो प्रतिकूलता नहीं मिलेगी जितनी मिलनी चाहिए, अच्छे परिणाम मिलेंगे, क्योंकि लग्नेश कम से कम वहां बैठा है ना, तो उस घर को तो ठीक करेगा। ठीक है, वो लग, लगन भाव पीड़ित जरूर हुआ थोड़ा सा, लेकिन ये घर आपका मजबूत हो गया। ये थे सूत्र। अब मैं बात करूंगा आपके राशिफल की, और ये राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के बच्चों के लिए भी है। चंद्र राशि और नाम राशि पर ये राशिफल आधारित है। और सबसे पहले मेष राशि है, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा है और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर की स्थिति उत्तम है, अनावश्यक बाधा परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। शुभ कार्य संपन्न होने धन की प्राप्ति होगी, बुजुर्गों का और बड़ों का साथ मिलेगा। राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र में पद और प्रतिष्ठा बढ़ेगी और संतान की ओर से शुभ समाचार मिलेंगे। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, नक्षत्र गणना लाभ और सफलता का संकेत दे रही है। बस थोड़ा सा क्रोध पर काबू रखना है। क्या करें, कार्य क्षेत्र पर पूर्ण नजर रखें। क्या ना करें, अपना कार्यभार दूसरों पर न डालें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग मैरून, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। राज मेष राशि वालों, ओम रामदूताय विद्महे कपिराजाय धीमहि तनु हनुमत प्रचोदयात्। ये अद्भुत गायत्री भाई, सत्ताईस चौवन या एक सौ आठ बार जाप कर लेना और कन्या को भोजन करा देना, सारे विघ्न और परेशान से आज छुटकारा मिलेगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि की दसम भाव में चंद्रमा, और दसम भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर शुभ, सितारों का शुभ संकेत, कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में संतुलन आएगा, सफलता मिलेगी, धन की प्राप्ति होगी, वर्चस्व बढ़ेगा। कारोबार संबंधी लिए गए निर्णय लाभदायक रहेंगे। कारोबारी यात्राओं का योग, मित्रों से मिलन, स्वजनों का पूर्ण सहयोग मन को प्रफुल्लित और प्रसन्नचित्त करेगा। हैं आप विद्यार्थी, कलाकार, खिलाड़ी या युवा, तो कैरियर और इन सभी क्षेत्रों में आपको सफलता मिलेगी, हर प्रकार की परेशानी से छुटकारा मिलेगा और व्यवस्थित तरीके से आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। बस एक बात का ध्यान रखिएगा, नैतिकता का दामन पकड़ के रखिएगा। विद्यार्थी क्या करें, अधूरे कार्य को पूरा करें, क्या ना करें, अपनों की जरूरतों को अनदेखा ना करें। शुभ अंक दो है, शुभ रंग गुलाबी है, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे वृषभ राशि वालों। आज ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। शिव गायत्री है भाई, जरूर जाप करें, नमनन सारे कष्ट मिटेंगे। और बात करते हैं मिथुन राशि की, नवम भाव में चंद्रमा, नवम भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्र में संचरण कर रहा है, तो गोचर ये कह रहा है काम बनेंगे, रुकावटों से में राहत है, जो कामों में रुकावट थी, बाधा थी, उठापटक था, उसमें राहत मिलेगी, धर्म में रुचि बढ़ेगी, संसानिध्य का मौका मिलेगा, आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ मान सम्मान और यश भी बढ़ेगा।
सामाजिक सेवाओं का अवसर मिलेगा। लेन देन के मसले ठीक रहेंगे। साहित्य, लेखन, संगीत और कला के क्षेत्र में विशेष सफलता। बस थोड़ा सा खर्चों पर अंकुश रखेंगे तो और अच्छा बीतेगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, खिलाड़ी हैं, कलाकार हैं, परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं तो मेहनत और परिश्रम करिए, सफलता आपका दामन चूमेगी। क्या करें? कार्य क्षेत्र पर पूर्ण नजर रखें। क्या ना करें? आर्थिक क्षेत्र में बदलाव ना करें। शुभ अंक चार है, शुभ रंग क्रीम है। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। राज मिथुन राशि वालों, ओम एक दंताय च विद्महे वक्रतुंडाय च धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। गणपति की गायत्री है भाई, कर लीजिएगा जाप, सारे कष्ट मिट जाएंगे। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि की। अष्टम भाव में चंद्रमा और अष्टम भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। सितारों की चाल प्रतिकूल है। धीमा धीमा गति, धैर्य, जल्दबाजी से बचना है, क्योंकि आज बेवजह कार्य में रुकावट और परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। व्यर्थ की भागदौड़ है, परिश्रम है, संघर्ष है, धन का अपव्यय है, अपनों और बाहर के लोगों से तर्क और वितर्क भी है, और वाहन प्रयोग में सावधानी नहीं बरती, नशा करके वाहन चलाए तो दुर्घटना भी है। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। अब विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में सावधान रहना होगा, कहीं परेशानी नहीं आ जाए, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? कामकाज हो, परिवार हो, थोड़ा सा प्रयास करिए अपनों को साथ लेकर। क्या ना करें? शत्रुओं को कमजोर ना समझे। सुबह का आठ, शुभ रंग ब्राउन। हर परेशानी हर कष्ट से छुटकारा मिलेगा आज कर्क राशि वालों। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। भगवान शिव की ये गायत्री, इसका जाप करना आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। नमन। बात करते हैं सिंह राशि की। सप्तम भाव में चंद्रमा, सप्तम भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्र में, ग्रह गोचर उत्तम, भाग्य आपके पक्ष में करवट ले रहा है। रुके हुए सभी कार्य बनेंगे। कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व बढ़ेगा, धन लाभ होगा, घरेलू समस्या और विवादों से राहत मिलेगी। घर परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होगा, मान और सम्मान बढ़ेगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, खिलाड़ी हैं, कलाकार हैं, तो आज आपके संबंध बड़े अच्छे रहेंगे और आपके अपने क्षेत्र में अपनों का साथ मिलेगा और मित्रों का भी साथ मिलेगा और आपको सफलता मिलेगी। आज शिक्षकों का सहयोग बड़ा अच्छा रहेगा, चाहे खेल का मैदान हो चाहे एजुकेशन का मैदान। क्या करें? बहुत जरूरी है अपनों की सुनना, अपनों के साथ बैठना, अपने अपनों के विचारों से अवगत रहना। क्या ना करें? किसी जरूरतमंद व्यक्ति को अनदेखा ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वाला आज ओम आदित्याय विद्महे प्रभाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। ये अद्भुत है, करके देखिएगा, हर कष्ट हर परेशानी में राहत मिलेगी। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि की। छठे भाव में चंद्रमा, छठे भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्र में संचरण करने समय उत्तम है। समाज में आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। घर परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न बनेंगे होंगे। ग्रह गोचर की दृष्टि शुभ है, आर्थिक समस्याओं का समाधान मिलेगा, मन प्रसन्न से रहेगा, रुके हुए कार्य बने। आज अनावश्यक जो कोर्ट कचहरी के मसले उससे पीछा चलेगा। आपका हिम्मत बहुत अच्छी रहेगी। विद्यार्थियों के लिए तो आज का दिन बहुत अच्छा है। आशाओं की पूर्ति आज जरूर होगी, सफलता भी मिलेगी।
क्या करें? जो लोग आपके साथ हैं उनकी आवश्यकताओं पर आप ध्यान दीजिए। क्या ना करें? अधिक उत्तेजित होकर कार्य ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। आज कन्या राशि वालों, ओम एक दंताय च विद्महे वक्रतुंडाय च धीमहि तनुदंती प्रचोदयात। ये गणेश गायत्री है, इसका 108 बार जाप करिएगा, बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमन। और बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों, पंचम भाव में बृहस्पति के नक्षत्रों में चंद्रमा का संचरण है। आज गोचर ये कह रहा है कि समय थोड़ा सा मध्यम है, कार्य स्थिति मध्यम रहेगी। सोच समझकर खर्च करें, सोच समझकर बोले, कार्यस्थल पर बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता नहीं करे और अनावश्यक खर्चों को थोड़ा सा काबू रखें। वैसे गुजार लायक धन की प्राप्ति होगी, साथ मिलेगा अपनों का, धार्मिक यात्राओं का भी है, शिक्षा के क्षेत्र में परिश्रम करने में सफलता भी है। शाम आते आते बहुत सी परेशानी से छुटकारा भी मिलेगा। आप विद्यार्थी हैं तो आज अभिभावकों और शिक्षकों का मान बहुत जरूरी, उनकी सुनना बहुत जरूरी। क्या करें? बुजुर्गों की आज्ञा का पालन करें। क्या ना करें? भाई बंधुओं से कलह ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा तुला राशि वालों। आज ओम भृगुजाय विद्महे दिव्य देवाय धीमहि तन्नो शुक्र प्रचोदयात्। ये गायत्री आपको बड़ा लाभ देगी, श्रद्धानुसार जाप करेगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि की। चौथे भाव में चंद्रमा और चतुर्थ भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण करा। सितारों की चाल इस बात का संकेत है कि जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना, सोच विचार कर कार्य करना। बुजुर्गों की सलाह अनदेखा करना नुकसान रहेगा। वाहन से चोट है, कुटुंब परिवार में तलखी है और आज चिंताजनक समाचारों की वजह से मन भी बेचैन रहेगा। माता से रिश्ते खराब नहीं हो, घरेलू वातावरण में तलखी नहीं हो, इस बात पर ज्यादा काम करना होगा। क्या करें? अपनों की बात पर थोड़ा सा महत्व दें। क्या ना करें? पूंजी निवेश नहीं करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग लाल। भाग्य आपके पक्ष में केवल पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है वृश्चिक राशि वालों। और आज बहुत जरूरी है, ओम पदम पुत्राय विद्महे अमृतसाय तो धीमी तन्नो केतु प्रचोदयात्। ये केतु की गायत्री वृश्चिक राशि वालों कर लेना। ओम पदम पुत्राय विद्महे अमृतसाय धीमहि तन्नो केतु प्रचोदयात्। करिए जब कष्ट मिटेंगे। नमन बात करते हैं धनुराशि की। तीसरे भाव में चंद्रमा और तीसरे भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में है, समय अनुकूल है। साहस और पराक्रम से हर कार्य में आप सफलता हासिल करेंगे और आपकी स्थिति बड़ी उत्तम रहेगी। आय में वृद्धि होगी, मानसिक तनाव से राहत मिलेगी, सामाजिक मान सम्मान बढ़ेगा, कला के क्षेत्र में विशेष सफलता और विद्यार्थियों को आज अपनों का साथ मिलेगा, विघ्न और बाधाओं से मुक्ति मिलेगी। यदि थोड़ा सा कदम समझदारी से उठाया तो कार्य स्थल पर आपका वर्चस्व रहेगा और पढ़ाई में सफलता अच्छी रहेगी। क्या करें? बहुत जरूरी है कार्य संपन्न करने के लिए नीति नियम सिद्धांतों का पालन करें। क्या ना करें? दूसरों के कार्य में दखलंदाजी नहीं दें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज धनुराशि वालों ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। सदानुसार गायत्री का जाप करेगा, सारे कष्ट मिटेंगे। नमन बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों दूसरे भाव में चंद्रमा, दूसरे भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है और बृहस्पति इस बात का संकेत दे रहा है कि आज काम बनेंगे, अपनों से प्यार मिलेगा, पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिली, संतान पक्ष अनुकूल रहेगा, संतान को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, स्वजनों से अनावश्यक जो उठापटक थी, जो तनाव था उसमें कमी आएगी, परिश्रम का पूर्ण लाभ मिलेगा, खर्चों पर अंकुश रखा तो धन की बचत भी होगी और धन संबंधी मामले भी ठीक रहेंगे। नवीन योजना में बस जल्दबाजी नहीं करना है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है, परीक्षा और प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, युवाओं को कैरियर और कारोबार के क्षेत्र में लाभ मिलेगा और दिन अच्छा बीतेगा। क्या करें? पुराने वाद विवाद को आज समाप्त करें। क्या ना करें? पारिवारिक मनमुटाव पन पनपने न दे। नमन शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। ओम शनैश्चराय च विद्महे छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंदी प्रचोदयात्। ये शनिदेव की गायत्री जाप कर लीजिएगा, कष्ट मिट जाएगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि की। लगन भाव में चंद्रमा और लगन भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में है। ग्रह की अनुकूलता से हर रुका हुआ कार्य आपका बनेगा, रुका हुआ धन मिलेगा, आपका वर्चस्व बढ़ेगा, सामाजिक वर्चस्व के साथ साथ घर परिवार में सुकून और शांति रहेगी और कारोबार में पूर्ण क्षमता, सफलता और नौकरी में अनुकूल व्यवहार मिलेगा। बॉस प्रसन्न रहेगा, सहकर्मी साथ खड़े रहेंगे, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, पारिवारिक मित्रों के बीच में मेल मिलाप बढ़ेगा और चल और अचल संपत्ति की प्राप्ति का योग। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन प्रतियोगी परीक्षाओं के हिसाब से अच्छा रहेगा। आप सोशल सर्विस में है, या पॉलिटिकल साइंस में, या लॉ में, या मैनेजमेंट है, तो इस क्षेत्र में सफलता के अच्छे योग है। युवा नई नौकरी की तलाश करे तो नौकरी मिलने का अच्छा योग है। रिसर्च की लाइन में भी अच्छा मौका मिलेगा। क्या करें? साथियों को विश्वास में लेकर कार्य करें। क्या ना करें? किसी वस्तु का आज क्रय ना करें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक चार, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। राजकुंभ राशि वालों, ओम शनैश्चराय विद्महे छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंदी प्रचोदयात्। इस गायत्री का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमनन और बात करते हैं मीन राशि की। बारहवें भाव में चंद्रमा और बारहवें भाव में चंद्रमा बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय थोड़ा सा प्रतिकूल है, धोखा हो सकता है। विवादित भूमि भवन वाहन संबंधी सौदों में मोटा कष्ट हो सकता है। धन हानि है, पारिवारिक क्लेश है, मानसिक तनाव है और ऋण का लेन देन यदि सावधानी पूर्वक नहीं किया तो पूंजी डूब सकती है। विद्यार्थियों के लिए आज गोचर पूर्णता सावधानी का संकेत दे रहा है, लापरवाही नुकसान दे सकती है। क्या करें? कार्य सफलता के लिए आज अपने भीतर झांके कि अपन से क्या कमी रह रही है, उस कमी को पहले पूरा करें, परिवार को साथ रहे, आगे बढ़े, सफलता मिलेगी। शुभ अंक सात है, शुभ रंग पीला है, भाग्य आपके पक्ष में पैंतालीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। राज मीन राशि वालों, गायत्री मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा आपके लिए। नमन है। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्र पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन, ये मेरा आकलन है, ना दिलने का कोई स्वभाव नहीं। सेकंड ओपिनियन अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। अब मैं उन सवालों को जवाब दे रहा हूं जो मेरे वीडियो पे आप कमेंट करते हैं यूट्यूब के चैनल पर। बहुत से लोगों ने कहा साहब काम चल रहा है, लेकिन जितना मैंने पैसे लगाए, जितनी मैं मेहनत करता हूं, इतनी कारोबार में वृद्धि नहीं हो रही, क्या करूं? मित्रों, रविवार के दिन लाल कपड़े में पांच नींबू, इक्कीस काली मिर्च, ग्यारह चुटकी पीली सरसों पोटली बना दी। और ये पोटली दुकान या व्यवसायिक प्रतिष्ठान का मंगल करते समय ईशान कोण में रख दीजिए। प्रातःकाल जब दुकान आप खोलेंगे तो इस पोटली को किसी वीराने स्थान में गड्ढा खोद के रख के आ जाइए। ग्यारह रविवार कर दीजिएगा, दारिद्र्य दूर हो जाएगा। नमूना में बात करते हैं नुस्खों की। अपच की बात है, आधा चम्मच कच्चे पपीते के दूध में जरा सी चीनी के साथ सेवन कर लीजिए, आप देखिएगा जरा, या प्याज के रस में थोड़ा सा सेंधा नमक, अपच से जड़ से छुटकारा मिल जाएगा। नमूना ये मेरा प्रयास था, लादने का स्वभाव नहीं। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास है। हाँ, कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमूना राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई, आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।